Hello friends, आईए आज हम इस tutorial में new launch items के बारे में समझते हैं, जिसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पर masters पर click करेंगे, then यह menu आपके सामने appear होगा, उसके बाद आप यहाँ पर choose करेंगे rate and discount master and then new launch items. New launch items का मतलब यहाँ पर यह है कि agencies जो है, वो time to time new items launch करती रहती हैं, और वो agencies अपने distributors को कहती हैं, कि वो यह new launch items हर retailer के पास available करवाएं, बट इसमें distributor की problem यह होती है कि जब operator billing start करता है, तो उसे particular party की particular item को याद रखना मुश्किल होता है. तो उस case में तब वो वहाँ पर new launch item का use कर सकता है, तो आईएव हम यहाँ पर देखते हैं कि हम किस तरह से new launch items कमांड का use कर सकते हैं, आप इस पर click करेंगे, आपके सामने description की window आएगी, आप यहाँ पर enter की press करेंगे, then अब आप यहाँ पर देखेंगे, items की window आपके सामने display होगी, और अब आप यहाँ से उस item को choose करेंगे, जो item suppose new launch होई है, like हम यहाँ से जो है, इस item पर click करते हैं, after that आप यहाँ पर issue quantity में issue quantity एंटर करेंगे, means कि जो भी हमारी billing होगी और उसमें हर bill में कितनी quantity जानी चाहिए, वो issue quantity आप यहाँ पर enter करेंगे, like हम यहाँ पर issue quantity एंटर करते हैं, one, then enter press करते हैं, then अब आप यहाँ पर escape की को प्रेस करेंगे, आपको यहाँ पर यह पूछेगा, sure to quit, आप यहाँ पर yes करेंगे, जैसे आप quit करते हैं, यह आपको main screen पर लेकर आता है, issue quantity एंटर करने के बाद, अब suppose हम यहाँ पर किसी party के लिए bill create करते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर transactions में जाएंगे, suppose हम यहाँ पर choose करते हैं, sale and then bill, इसके लिए आप यहाँ यहाँ पर keyboard से alt के साथ n भी प्रेस कर सकते हैं, अब आपके सामने यहाँ पर sale entry की window display होगी, सबसे पहले आप यहाँ पर enter की प्रेस करेंगे, जैसी आप enter की प्रेस करते हैं, आपको यहाँ पर कुछ ledgers मिलते हैं, अब suppose हम यहाँ पर narela pharma के लिए bill create करते हैं, जिसके लिए हम इस पर click करते हैं, अब आप यहाँ पर enter की प्रेस करते हैं, आप यहाँ पर देखेंगे कि जैसी हमने यहाँ पर enter की को प्रेस किया, और जो issue quantity हमने new launch item के अंदर enter की थी, इसने उस quantity को यहाँ पर, आप यहाँ पर देखेंगे इसने उस quantity को यहाँ पर जो है, automatically track कर लिया, Thank you.